Hello students, welcome to science class. Science में आज हमें chapter no.8 को कंटिन्यू करना है। Chapter no.8 is about food and meals. पिछली वीडियो में हमने food and different food groups के बारे में पढ़ा था, तो आज हमें meals and proper heating habits के बारे में पढ़ना है। It's at page number 66। आप सब अपनी बुक खोल लीजिए पेज नंबर 66 पे। Starting from here, meals. A meal is what we eat during a particular time of the day. Breakfast, lunch and dinner are the three main meals we have every day. जो खाना दिन में मखसूस वक्त पर खाया जाता है उसे मील कहते हैं। Breakfast, lunch and dinner are the three main meals. हमारे जो तीन मेन मील्स है वो है ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर। ब्रेकफास्ट नाश्ता होता है, नाश्ते को कहते हैं, और लंच दोपहर का खाना, डिनर रात के खाने को कहते हैं। तो नाश्ता, दोपहर का खाना और रात का खाना जो है वो हमारे तीन मेन मील्स है जो हम हर रोज खाते हैं। ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट क्या होता है? Breakfast is the first meal of the day. We have it between 7 and 8 o'clock in the morning. जो नाश्ता होता है वो हमारे दिन का सबसे पहला खाना होता है, यानी दिन की शुरुआत जो होती है वो हम ब्रेकफास्ट से करते हैं। ये जो खाना है ये हम 7 और 8 बजे के दरमियान खाते हैं। ब्रेकफास्ट हम सुबह के 7 और 8 बजे के दरमियान करते हैं। Lunch. Lunch is the meal we have in the afternoon. Lunch time is between 1:30 and 2:30 in the afternoon. दोपहर का खाना जो लंच जो होता है वो दोपहर के वक्त हम जो खाना खाते हैं उसको लंच कहते हैं, यानी आफ्टरनून पे, दोपहर पे जो हम खाना खाते हैं उसे लंच कहते हैं। और लंच का जो वक्त होता है वो 1:30 से 2:30 बजे के दरमियान में होता है। Dinner is the meal we have at night. It is good to have dinner between nine, 8 and 9 o'clock at night. Dinner रात के खाने को कहते हैं। रात के वक्त यानी शाम होने के बाद, अंधेरा होने के बाद जो हम खाना खाते हैं, रात के टाइम जो हम खाना खाते हैं उसे डिनर कहते हैं। और डिनर का सही वक्त जो है वो 8 और 9 बजे के दरमियान में है। We should always have our meals on time. हमें हमेशा अपने मील्स वक्त पर ले लेने चाहिए, वक्त पर हमें अपना खाना खाना चाहिए। Next is proper eating habits, खाने के सही आदत, यानी किस तरह से खाना खाना चाहिए। There are certain rules to follow for healthy eating habits such as खाना खाने के कुछ कायदे हैं जिन्हें फॉलो करना होता है, जैसे कि कौन से कायदे, कौन से तरीके? वॉश हैंड्स बिफोर मील्स, खाने से पहले हाथ धोना। Eat properly and freshly cooked food, सही तरीके से और पका हुआ खाना खाना। Always wash fruits before eating, फलों को खाने से पहले धोना। Never eat food that is uncovered or stale. Uncovered and stale food carry diseases causing germs. Uncovered और बासी खाना कभी नहीं खाना चाहिए। बासी और बिना ढका हुआ खाने में जरासीम होते हैं। अनकवर्ड हो गया जो ढका हुआ ना हो, जिस पर ढक्कन वगैरह ना हो, जो खुला होता है। और स्टेल का मतलब है बासी खाना। तो हमें बासी और बिना ढका हुआ खाना जो है उसे नहीं खाना चाहिए, उसमें जरासीम हो सकते हैं, उसमें जरासीम होते हैं। Take small bites and chew food properly before swallowing. खाने को, खाने के छोटे लुकमे उठाना और निगलने से पहले अच्छी तरह चबाना। एक तो जो खाना है उसको उसके छोटे छोटे लुकमे उठाना और उसे अच्छे तरीके से च्यू करना, अच्छी तरीके से चबाना, नगलने से पहले, स्वेलिंग करने से पहले, अच्छी मतलब नगलने से पहले उसे अच्छी तरह से चबाना। Do not over eat. Over eat तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए, यानी जितनी ही भूख हो उतना ही खाना चाहिए, उससे ज़्यादा ओवर ईटिंग नहीं कर लेनी चाहिए। Use clean plates, bowls, glasses and spoons while eating. खाने के दौरान साफ और धुले हुए बर्तन बर्तनों का इस्तेमाल धुले हुए बर्तनों का इस्तेमाल करना। यानी जब भी हम खाना खाते हैं तो उस समय हमें धुले हुए प्लेट, बाउल्स, गिलास या चम्मच वगैरह जो है वो साफ और क्लीन होनी चाहिए, उन्हीं का इस्तेमाल करना है। Have plenty of water. Water helps to get rid of waste from the body. बहुत सारा पानी पीना, क्योंकि पानी से जो हमारे जिस्म में जो वेस्ट होता है वो उसे दूर करता है। Rinse your mouth and wash your hands after every meal. हर खाने के बाद अपना मुंह धोना और हाथ धोना। Safe storage of food. Food को किस तरह से सेफली स्टोर करें। It is important to store food properly to keep it fresh and healthy. खाने को उस अच्छी तरीके से स्टोर करना बहुत ज़रूरी है ताकि ये फ्रेश और हेल्दी रह सके। Cooked food should be should always be stored in the refrigerator. जो पका हुआ खाना होता है, कुकड फूड होता है, उसको हमेशा रेफ्रिजरेटर में स्टोर करना चाहिए। Other food such as cereals, pulses and biscuits should be stored in containers with tight lids. जो बाकी खाना होता है जैसे कि सीरियल्स, पल्सेस एंड बिस्किट, दालें और बिस्किट वगैरह जो है, इस तरह के खाने को कंटेनर में स्टोर करना चाहिए जिसकी लिड टाइट हो, यानी जो एयर टाइट कंटेनर्स होते हैं जिनमें हवा ना जाती हो, उन कंटेनर्स में इस तरह के खाने को स्टोर करना चाहिए। Uncovered uncooked meat and fish should always be stored in the freezer. कच्चा गोश्त और मछली को फ्रीजर में स्टोर करना चाहिए।
तो आज के आज हम, आज के लेसन में हमने क्या पढ़ा कि हमें किस तरह से खाना खाना चाहिए, खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद कौन से रूल्स को हमें फॉलो करना चाहिए और खाने को स्टोर किस तरह से करना चाहिए। आज के chapter में इतना ही था। अब बारी आती है एक्सरसाइज की। यूजुअली आपको एक्सरसाइज को नोट्स की मदद से अपनी बुक पे करना है। इस तरह से जैसे मैंने यहाँ पे किया है, इस तरह से आपको इसे फिल करना है हर एक क्वेश्चन को। और जो subject to type questions है, यहाँ पे question number six subject to type question को आपको नोट्स कंसल्ट करके नोट्स की मदद से आपको उसे अपनी नोटबुक पे उतारना है। ये जो A part B C D E है, पांच क्वेश्चंस हैं, इन पांच क्वेश्चन को अपने आपको अपनी नोटबुक पे उतारना है। तो आज की लेसन में इतना ही था। Good bye and take care.